पाकिस्तान का जूट अब फिर एक बार दुनिया के सामने आ गया है अपना खाली खजाना भरने के लिए इमरान खान इस हद तक गिर चुके हैं जिसकी कलपना भी नहीं की जा सकती है पाकिस्तान में भी कोरोना वाइरस अपने पैर पसाड़ चुका है फिर भी वहाँ होने वाले कोरोना के मामलों को छिपाया जा रहा है लेकिन पाकिस्तान के जूट का खुलासा हो गया है क्यों छिपा रहा है पाकिस्तान कोरोना मामले दिखाते हैं आपको इस रिपॉर्ट में पाकिस्तान में कोरोना के अब तक पांच केसिस सामने आ चुके हैं कई मौकों पर जूट बोलने वाले पाकिस्तान का फिर एक जूट पकड़ा गया है जैसा कि चीन से निकला ये घातक वायरेस इरान, साउथ कोरिया, जापान, इटली, ब्रिटेन, अमेरिका, नेपाल और भारत में भी दस्तक दे चुका है वहीं पाकिस्तानी मीडिया का दावा है यहां स्थतीज जादा खराब है और उसके देश के सरकार कोरोना के मामलो को लेकर पूरा सच नहीं बता रही है मीडिया का आरोप है कि सरकार जान बूच कर कोरोना वाईरस के मामलो को दबाने में लगी हुई है ताकि वहाँ चल रही T20 क्रिकٹ लीग पर कोई आच ना आने पाए पाक में इन दनों पाकिस्तान सूपर लीग यानी PSL खेली जा रही है इसी कारण कोरोना के मामलों को खास सौर से दबाने का प्रयास किया जा रहा है क्योंकि PSL खेलों के आयोजन से पाकिस्तान को बड़ी आमदनी होने की उमीद है हालकि कोरोना वाइरस को देखते हुए इस तरह का कोई भी सरवजने का आयोजन खत्रे से खाली नहीं कहा जा सकता इसे पाकिस्तान का दोहरा रवया ही कहा जाएगा कि एक तरफ तो उसने कोरोना वाइरस के मद्ध नजर एरान अफगानिस्तान के साथ अपनी सरहदे बंद कर दी है वहीं दूसरी और वे पैसे के लालच में इस तरह के खेलों का आयोजन बेख़ौफ होकर कर रहा है जिसमें भारी भीड जुटेगी कुरोना वाइरस के केसों को छिपाने के आरोप को प्रधान मंत्री इमरान खान के विशेश सहायक डॉक्टर जफर मिर्जा ने निराधार बताया है मिर्जा ने कहा है पाकिस्तान सरकार ने इस वाइरस के संक्रमन को रोकने के लिए एहम कदम उठाए है इससे कुछ हद तक महामारी को रोकने में कामिया भी हासल हुई है अपनी पीट थपतपाते हुए उन्होंने कहा कि हमें लगता है कि हमारी नीक्यों की वज़़ से ही ये वाइरस पाकिस्तान में उस तरह से नहीं पहला है जिस तरह से अन्य देशों में इसका प्रकोप जारी है हाला कि हमें सबसे खराब स्थिती के लिए खुद को तैयार करने की जरूरत है और हमें सबसे बहतर की उम्मीद करनी चाहिए पाकिस्तान लगतार खुद पर लगे इन आरूपों को बेबुनियाद बता रहा है पाकिस्तान की आर्थिक स्थिती क्या है ये किसी से भी छिपी नहीं है मीडिया लगतार पाक पर ये आरूप लगा रही है कि पाकिस्तान कोरोना के मामलों को छिपाने की कोशिश कर रहा है जिससे PSL पर कोई असन ना पड़े क्योंकि पाकिस्तान ये जानता है कि PSL के जरिये काफी भीर जमा होगी जो कि इमरान खान के लिए खजाना भरने का एक जरिया है पाकिस्तान लगतार खुद पर लगे इन आरोपों को बेबुनियाद बता रहा है पाकिस्तान की आर्थिक स्थिती क्या है? ये किसी से भी छिपी नहीं है मीडिया लगतार पाक पर ये आरोप लगा रही है कि पाकिस्तान कोरोना के मामलों को छिपाने की कोशिश कर रहा है जिससे PSL पर कोई असर ना पड़े क्योंकि पाकिस्तान ये जानता है कि PSL के जरिये काफी भीड जमा होगी जो कि इमरान खान के लिए खजाना भरने का एक जरिया होगा इसी तरह कि खबरे में आपके लिए लाती रहूँ ही तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो और नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे साथ चुर्णने के लिए शुक्रिया